उम शान्ती आज है 19 एपरल 2021 मीठे प्यारे बाबा के साकार महवाक्य सुनेंगे मुर्ली का सार है मीठे बच्चे जब भी समय मिले तो एकांत में बैट सच्चे माशू को याद करो क्योंकि याद से ही स्वर्ग की बादशा ही मिलेगी मीठे बच्चे जब भी समय मिले तो एकांत में बैट सच्चे माशू को याद करो क्योंकि याद से ही स्वर्ग की बादशा ही मिलेगी प्रश्न है बाप मिला है तो कौन सा अलबेलापन समाप्थ हो जाना चाहिए उत्तर कई बच्चे अलबेले हो कहते हैं हम तो बाबा के हैं ही याद की महनत नहीं करते घड़ी घड़ी याद भूल जाती है यही है अलबेलापन बाबा कहते बच्चे अगर याद में रहो तो अंदर स्थाई खुशी रहेगी किसी भी प्रकार का गुटका नहीं आएगा जैसे बांधेलिया याद में तड़फती हैं दिन रात याद करती हैं ऐसे तुम्हें भी निरंतर याद रहनी चाहिए गीत है तकदीर जगा कर आई हूँ ओम शान्ती बापने बच्चों को समझाया है तुम भी कहते हो ओम शान्ती बाप भी कहते हैं ओम शान्ती अर्थात तुम आदमाई शान्त स्वरूप हो बाप भी शान्त स्वरूप है आत्मा का स्वधरम शान्त है पर मात्मा का भी स्वधरम शान्त है तुम भी शान्ती धाम में रहने वाले हो बाब भी कहते हैं मैं भी वहां का रहने वाला हूँ तुम बच्चे पुनर जनम में आते हो मैं नहीं आता मैं इस रत में प्रवेश करता हूँ यह मेरा रत है शंकर से अगर पूछेंगे पूछ तो नहीं सकते परंतु समझो सुक्षम वतन में जाकर कोई पूछे तो कहेंगे यह सुक्षम शरीर हमारा है शिप बाबा कहते हैं यह हमारा शरीर नहीं है यह हमने उधार लिया है क्योंकि मुझे भी करमेंद्रियों का आधार चाहिए पहली-पहली मुख्ये बाद समझानी है कि पतित पावन ज्यान का सागर शिरिक्रिष्ण नहीं है शिरिक्रिष्ण सर्व आत्माओं को पतित से पावन नहीं बनाते है वो तो आकर पावन दुनिया में राज्य करते है पहले प्रिंस बनते हैं फिर महराजा बनते हैं उनमें भी यह ज्यान नहीं है रचना का ज्ञान तो रच्टा में ही होगा ना शिरी कृष्ण को रचना कहा जाता है रच्टा बाप ही आकर ज्ञान देते हैं अभी बाप रच रहे हैं कहते हैं तुम हमारे बच्चे हो तुम भी कहते हो बाबा हम आपके है काहा भी जाता है ब्रह्मा द्वारा ब्रामनों की स्थापना नहीं तो ब्रामन कहां से आए सुक्षम वतन वाला ब्रह्मा कोई दूसरा नहीं है उपर वाला सो नीचे वाला सो उपर वाला एक ही है अच्छा विश्नु और लक्षमे नारायन भी एक ही बात है वहे कहां के हैं? ब्रह्मा सो विष्णू बनते हैं. ब्रह्मा सरस्वती ही, सो लक्ष्मी नारायन, फिर वही सारा कल्प, 84 जन्मों के बाद आकर संगम पर ब्रह्मा सरस्वती बनते हैं. लक्ष्मी नारायन भी मनुष्य हैं. उनका देवी देपता धरम है. विष्णू को भी चार भुजाएं दी हैं. यह प्रविर्ती मार्ग दिखाया है. भारत में शुरू से ही प्रविर्ती मार्ग चला आता है. इसलिए विष्णू को चार भुजाएं दी हैं. यहां है ब्रह् फिर इनका नाम रखा ब्रह्मा, शिबामा ने इसमें प्रवेश किया और राधे को अपना बनाया, नाम रखा सरस्वती, सरस्वती का ब्रह्मा कोई लौकिक बाप नहीं ठैरा, इन दोनों के लौकिक बाप अपने अपने थे, अभीवे नहीं है, यह शिबामा ने ब्रह्मा द शिबाबा का बच्चा है ब्रह्मा के मुक्कमल से रच्चते हैं इसलिए ब्रह्मा को भी माता कहा जाता है तुम मात पिता हम बालक तेरे तुम्री कृपा से सुख घनेरे गाते हैं ना तुम ब्रामण आकर बालक बने हो इसमें समझने की बुद्धी बड़ी अच्छी चाहिए तुम बच्चे शिव बाबा से वर्सा लेते हो ब्रह्मा कोई स्वर्ग का रचैता वा ज्यान सागर नहीं है ज्यान का सागर एक ही बाप है आत्मा का बाप ही ज्यान का सागर है आत्मा भी ज्यान सागर बनती है परंतु इनको ज्यान सागर नहीं कहेंगे क्योंकि सागर एक ही है तुम सब नदिया हो सागर को अपना शरीर नहीं है नदियों को है तुम हो ज्यान नदिया कलकत्ता में भ्रह्मपुत्रा नदी बहुत बड़ी है क्योंकि उनका सागर से connection है उनका मेला बहुत बड़ा लगता है यहां भी मेला लगता है सागर और ब्रह्मपुत्रा दोनों combined है यह है चैतन्य वह है जड़ यह बाते बाप समझाते हैं शास्त्रों में नहीं है शास्त्र है भक्तिमारक की डिपार्टमेंट यह है ज्यानमारक वह है भक्तिमारक आधा कल भक्तिमारक की डिपार्टमेंट चली है उसमें ज्यान सागर है नहीं परमपिता परमात्मा ज्यान का सागर बाप संगम पर आकर ज्यान सनान से सबकी सदकती करते हैं तुम जानते हो कि हम बेहत के बाप से स्वर्ग के सुखों की तकदीर बना रही है बरोबर हम सत्युक्त्रेता में पुज्य देवी देवता थे अभी हम पुजारी मनुश्य है फिर मनुश्य से तुम देवता बनते हो भ्रामन सो देवता धरम में आये फिर शत्रिये वैश्य शूद्र बने 84 जनम लेते लेते नीचे उतरना पड़ा है यह भी तुमको बाप ने बताया है तुम अपने जनमों को नहीं जानते थे 84 जनम भी तुम ही लेते हो जो पहले पहले आते हैं वही पूरे 84 जनम लेते हैं योग से ही खाद निकलती है योग में ही महनत है भल कई बच्चे ज्यान में तीखे हैं, परंतु योग में कच्चे हैं, बांधेलियां योग में छुटेलियां से भी अच्छी हैं वह तो शिबाबा से मिलने के लिए रात दिन तडफती हैं, तुम मिले हो, तुमको कहा जाता है याद करो तो तुम घड़ी घड़ी भूल जाते हो, तुमको तूफान बहुत आते हैं, वह याद में तडफती हैं, तुम तडफते नहीं हो, उन्हों का घर बैठे भी की बादशाही मिलेगी जैसे बच्चा गर्ब से निकालने के लिए तड़फता है वैसे बांदेलियां तड़फते तड़फते पुकारती है शिप बाबा इस बंधन से निकालो दिन रात याद करती है तुमको बाप मिला है तो तुम अलबेले बन पड़े हो हम बाबा के बच्चे है हम ये शरीर छोड़ जाए प्रिंस बनेंगे यह अंदर स्थाई खुशी रहनी चाहिए परंतु माया याद रखने नहीं देती याद से खुशी में बहुत रहेंगे याद नहीं करेंगे तो गुटका खाते रहेंगे आधा कल तुमने रावन राज्य में दुख देखा है अकाले मृत्यू होता आया है दुख तो है ही भल कितना भी साहुकार हो दुख तो होता ही है अकाले मृत्यू हो जाती है सत्युग में ऐसे अकाले नहीं मरते कभी बिमार नहीं होंगे समय पर बैठे बैठे आपे ही एक शरीर छोड़ दूसरा ले लेते हैं उसका नाम ही है सुखदाम मनुश्य तो स्वर्ग की बातों को कल्पना समझते हैं कहेंगे स्वर्ग कहां से आया तुम जानते हो हम तो स्वर्ग में रहने वाले हैं फिर 84 जनम लेते हैं यह सारा खेल भारत पर ही बना हुआ है तुम जानते हो हम 21 जनम पावन देवता थे फिर हम शत्रिय वैश्य शूद्र बने अब फिर भ्रामन बने हैं यह स्वदर्शन चक्र बहुत सहज है यह शिबाबा बैट समझाते हैं तुम जानते हो शिबाबा भ्रह्मा के रत में आया है जो भ्रह्मा है वही सत्यूग आदी में शिरिक्रिश्न था 84 जनम ले पतिद बने हैं फिर इनमें बाप ने प्रवेश कर एडॉप्ट किया है खुद कहते हैं मैंने इस तन का आधार ले तुमको अपना बनाया है फिर तुमको स्वर्ग की राजथानी का लायक बनाता हूं जो लायक बनेंगे वही राजाई में आएंगे इसमें मैनर्ज अच्छे चाहिए मुख्य है ही पवित्रता इस पर अबलाओं पर अत्याचार होते हैं कहां कहां पुर्शों पर भी अत्याचार होते हैं विकार के लिए एक दो को तंग करते हैं यहां माताएं बहुत होने के कारण शक्ती सेना नाम गाया हुआ है वंदे मातरम अभी तुम ज्यानचिता पर बैठे हो कामचिता से उतर गोरे बनने के लिए द्वापर से लेकर कामचिता पर बैठे हो एक दो को विकार देने का हतियाला विकारी ब्रामन बांदते हैं तुम हो निर्विकारी भ्राम्मन, तुम वह कैंसिल कराए, ज्यानचिता पर बिठाते हो, कामचिता से काले बने हैं, ज्यानचिता से गोरे बन जाएंगे, बाप कहते हैं भल इकठे रहो, परन्तु प्रतिग्या करनी हैं, हम विकार में नहीं जाएंगे, इसलिए बाबा साजन भी है, सभी सीताओं का राम है, वही पतित पावन है, बाकी रघुपती राघव, राजाराम की बात नहीं है, उसने संगम पर ही यह प्रालब्द पाई थी, उनको हिंसक बान दिखाना रॉंग है, चित्र में भी नहीं देना चाहिए, सिरफ लिखना है चंद्रवंशी, बच्चों को समझाना चाहिए, शिब बाबा, इस द्वारा हमको यह चक्र का राज समझा रहे हैं, सत्य नाराइन की कथा होती है न, वह है मनुश्यों की बनाई हुई कथा, नर से नाराइन तो कोई बनते नहीं, सत्य नाराइन की कथा का अर्थ ही है, नर से नाराइन बनना अमर कथा भी सुनाते हैं परंतु अमर पुरी में तो कोई जाते नहीं मृत्यू लोग 25 वर्ष चलता है तीजरी की कथा माताई सुनती है वास्तव में यह है तीसरा ग्यान का नेत्र देने की कथा अभी ज्यान का तीस्टा नेत्र आत्मा को मिला है तो आत्म अभिमानी बनना है मैं इस शरीर द्वारा अब देवता बनती हूँ मेरे में ही संसकार है मनुश्य सब दे अभिमानी है बाप आकर देही अभिमानी बनाते है लोग फिर कह देते हैं आत्मा पर्मात्मा एक है पर्मात्मा ने यह सब रूप धारन किये है बाप कहते हैं यह सब रौंग है इसको मिथ्या अभिमान, मिथ्या ग्यान कहा जाता है बाप बतलाते हैं मैं बिंदी मिसल हूँ तुम भी नहीं जानते थे, यहे भी नहीं जानते थे अभी बाप समझाते हैं, इसमें संशे नहीं आना चाहिए निश्चे होना चाहिए बाबा जरूर सत्य ही बोलते हैं संशे बुद्धी विनश्यन्ती यह पूरा वर्षा नहीं ले पाएंगे आत्म अभिमानी बनने में ही महनत है खाना पकाते बुद्धी बाप की तरफ लगी रहे हर बात में यह प्रेक्टिस करनी चाहिए रोटी बेलते अपने माशूक को याद करते रहना यह अभ्यास हर बात में चाहिए जितना समय फुर्सत मिले याद करना है याद से ही तुम सतो प्रधान बनेंगे आठ गंटा करम के लिए छुट्टी है बीच में भी एकांत में जाकर बैठना चाहिए तुम्हें सबको बाप का परीचे भी सुनाना है आज नहीं सुनेंगे तो कल सुनेंगे बाप स्वर्ग स्थापन करते हैं हम स्वर्ग में थे अभी फिर नर्कवासी हुए है अब फिर बाप से वर्षा मिलना चाहिए भारतवासियों को ही समझाते हैं बाप आते भी भारत में ही है देखो तुम्हारे पास मुसल्मान लोग भी आते हैं वो भी सेंटर संभालते हैं कहते हैं शिबाबा को याद करो सिख भी आते हैं क्रिश्यन्स भी आते हैं आगे चल कर बहुत आएंगे यह ग्यान सबके लिए है क्योंकि यह है ही सहज याद और सहज वर्षा बाप का परन्तु पवित्र तो जरूर बनना पड़ेगा देदान तो छूटे ग्रहन अभी भारत पर राहू का ग्रहन है फिर प्रहस्पती की दशा शुरू होगी 21 जन्मों के लिए पहले होती है प्रहस्पती की दशा फिर शुक्र की दशा सूरे वंशियों पर प्रहस्पती की दशा चंदर्वन्शियों पर शुक्र की दशा कहेंगे फिर दशा कमती होती जाती है सबसे खराब है राहू की दशा ब्रहस्पती कोई गुरू नहीं होता है यह दशा है व्रिक्षपती की व्रिक्षपती बाप आते हैं तो ब्रहस्पती और शुक्र की दशा होती है रावण आते हैं तो राहु की दशा हो जाती है तुम बच्चों पर अभी ब्रहस्पती की दशा बैठी है सिरफ व्रिक्षपती को याद करो और पवित्र बनो बस अच्छा मीठे मीठे सिकिल दे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मौनिंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की, रुहानी बाब दादा को, दिल वाजान सिक्वा प्रेम से, नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते जी, गुड मॉर्निंग बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया, वहां मेरा भाग्य, वहां मेरे भाग्य विधाता बाबा. धारना के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट हर कार्य करते हुए आत्म अभिमानी बनने की प्रेक्टिस करनी है देह का अहंकार समाप्त हो जाए इसके लिए ही महनत करनी है दूसरी पॉइंट सत्योगी राजाई के लायक बनने के लिए अपने मैनर्ज रॉयल बनाने है पवित्रता ही सबसे उची चलन है पवित्र बनने से ही पवित्र दुनिया के मालिक बनेंगे वर्दान है भोलेपन के साथ ओल्माइटी अथोरिटी बन माया का सामना करने वाले शक्ती स्वरूप भव भोलेपन के साथ ओल्माइटी अथोरिटी बन माया का सामना करने वाले शक्ती स्वरूप भव बाब समझाते कभी कभी भोलापन बहुत भारी नुकसान कर देता है सरलता भोला रूप धारन कर लेती है लेकिन ऐसा भोला नहीं बनो जो सामना नहीं कर सको सरलता के साथ समाने और सेहन करने की शक्ती चाहिए जैसे बाब भोलानात के साथ ओल्माइटी अथोरिटी है ऐसे आप भी भोलेपन के साथ साथ शक्ती स्वरूप भी बनो तो माया का गोला नहीं लगेगा माया सामना करने के बजाए नमसकार कर लेगी स्लोगन है अपने दिल में याद का जंडा लहराओ तो प्रतेक्षता का जंडा लहरा जाएगा अच्छा, ओम शान्ती